Hey guys, first of all welcome back to my channel MSA Talks. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल MSA टॉक्स पर। तो एक नए वीडियो के साथ, और इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे झारखंड नियोजन नीति और झारखंड नियोजन नीति बनने से लेकर आज तक क्या-क्या चीज़ हुआ है वो सारी जानकारी आपको देंगे। साथ में आपको ये भी बताएंगे कि झारखंड में नियोजन नीति के सही और मजबूत नियोजन नीति के अभाव में झारखंड के युवा जो है वो कोर्ट यानी कि कानूनी कचहरी में फंस जाता है। तो चलिए आपको सबसे पहले जितनी भी नियोजन नीति बना है और जब जब बना है और कब कैसे कुछ हुआ है सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। उससे पहले बस मेरा एक छोटा सा आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल के नाम के सामने लाल कलर में सब्सक्राइब बटन है, उसको ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों के लिए इस तरह का वीडियो हम लाते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को कंफर्म कर देता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से हम झारखंड नियोजन नीति और स्थानीय नीति पर कुछ बातें साझा करने जा रहा हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, उलझती रही नियोजन नीति, एक बार बनी फिर विवादों में रही, रद्द हुई, अब सुलझाना सरकार की चुनौती। जैसा कि आप सभी को पता है, झारखंड 21 साल होने वाला है, मतलब हमारे झारखंड को स्थापना होने में 21 साल होने वाला है और 21 सालों के दौरान झारखंड में नियोजन नीति और स्थानीय नीति मजबूत और ठोस रूप से नहीं बन पाया है। हालांकि पिछली सरकार ने यानी रघुवर सरकार ने नियोजन नीति को बनाया, 24 जिलों को दो भागों में बांट दिया, एक 11 जिला और एक 13 जिला। 11 जिलों को गैर अनुसूचित जिला में रखा गया, जबकि 13 जिलों को अनुसूचित जिलों में रखा गया। इसके तहत बहुत सारी नियुक्ति भी हुई, खास करके हाई स्कूल की हाई स्कूल शिक्षक की नियुक्ति। लेकिन बाद में झारखंड हाई कोर्ट के द्वारा सोनी कुमारी केस आने के बाद इसको भी, इसकी नियुक्ति को भी रद्द कर दिया गया, जिसका मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। तो चलिए, कब कब बना है इस नियोजन नीति और फिर बनने के बाद कैसे विवादों में रही और किस तरह से रद्द हुई और अब सरकार के सामने कौन सी चुनौतियां। तो सबसे पहले लाल घेरे के अंदर देखिए, रघुवर सरकार ने स्थानीय नीति बनाई, अपनों से भी घिरे थे। प्रभात खबर की पड़ताल में ये स्क्रीनशॉट हमको मिला है और उसी के तहत आपको सारी जानकारी हम देने जा रहे हैं और कुछ बातें आप लोगों के साथ साझा करने जा रहे हैं। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं क्या लिखा हुआ है, देखिए कि वर्ष 2016 में रघुवर दास की सरकार ने राज्य गठन के बाद पहली बार स्थानीय नीति बनाई है।
बनाई थी। पूर्ववर्ती सरकार की नीतियों पर सवाल उठते रहे। तत्कालीन भाजपा के विधायकों ने भी तय किए गए कट ऑफ डेट पर सवाल उठाए थे। भाजपा के 26 विधायकों ने लिखित रूप से सरकार के सामने आपत्ति जताई थी। रघुवर सरकार के बाद हेमंत सरकार ने सत्ता संभाली तो पूर्व सरकार की स्थानीय नीति को भी रद्द कर दिया गया। स्थानीय नीति को लेकर झारखंड में राजनीतिक उठापटक होती रही है। सरकारें बदली गई लेकिन नीति नहीं बन पाई। ठीक है, मतलब साल 2016 में झारखंड में रघुवर सरकार ने नियोजन नीति और स्थानीय नेतृत्व लाया, लेकिन जब दोबारा सत्ता में हेमंत सरकार जब से आया है उसके बाद स्थानीय नीति को हाईकोर्ट द्वारा रद्द कर दिया गया। सरकार बदली गई लेकिन अभी तक नियोजन नहीं, स्थायी नियोजन नीति या स्थानीय नीति नहीं बन पाई है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे लाल घेरे के अंदर 2014 में हेमंत सरकार ने बनाया था ड्राफ्ट, स्थानीय नीति बन पाई नहीं बन पाई। वर्ष 2014 में हेमंत सोरेन ने अपनी सरकार में स्थानीय नीति बनाने का प्रयास किया था। उस समय स्थानीय नीति के लिए एक कमेटी बनाई गई थी। डेढ़ वर्ष के कार्यकाल में भी श्री हेमंत सोरेन ने प्रयास किया था। सरकार का गठन स्थानीय नीति की उठापटक पर ही हुआ था। कमेटी ने ड्राफ्ट भी तैयार किया था, लेकिन इस पर सर्वसम्मति से राय नहीं बन पाई। जनवरी 2014 को कमेटी का गठन किया गया। तत्कालीन मंत्री राजेंद्र प्रसाद सिंह संयोजक बनाए गए। साथ ही तत्कालीन मंत्री गीताश्री उरांव, चंपई सोरेन, सुरेश पासवान, विधायक लोबिन हेम्ब्रम, बंधु तिर्की, विद्युवरण महतो और डॉक्टर सरफराज अहमद और संजय नीरज यादव को सिंह संजय संजय सिंह यादव को सदस्य बनाया गया था। लेकिन फिर भी अभी तक स्थायी स्थानीय नीति या नियोजन नीति नहीं बन पाई है। उसके बाद नीचे है अर्जुन मुंडा की सरकार ने भी बनाई थी कमेटी। वर्ष 2011 में अर्जुन मुंडा की सरकार ने भी नियोजन नीति और स्थानीय नीति को परिभाषित करने के लिए एक समिति का गठन किया था। कमेटी ने दूसरे राज्यों की स्थानीय नीति का अध्ययन भी किया था। उस समय कमेटी में वर्तमान मुख्यमंत्री और तत्कालीन उप मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और सुदेश कुमार महतो शामिल थे। कमेटी किसी निष्कर्ष पर निष्कर्ष पर नहीं पहुंची। तत्कालीन शिक्षा मंत्री वैद्यनाथ राम भी कमेटी के सदस्य हैं। तो इस तरह से झारखंड में साल दर साल सरकार भी बदली, लेकिन स्थानीय नीति और नियोजन नीति स्थायी एवं ठोस रूप से नहीं बन पाई। हालांकि पिछली सरकार ने बनाया तो था, लेकिन उसको भी हाईकोर्ट के द्वारा इस सरकार के काल में उसको भी निरस्त कर दिया गया, जिसका मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। और इसीलिए झारखंड हाई स्कूल से लेकर पंचायत सचिव, स्पेशल ब्रांच, चाहे हर एक विभाग की नौकरी वो अभी तक सही से नहीं हो पा रहा है। तो झारखंड में जितनी भी स्थानीय नीति बनने को रहता है, नियोजन नीति बनती है, फिर विवादों में आ जाती है और विवादों के आने के बाद फिर उसके सामने कानूनी पेंच फंस जाता है।
ठीक है, तो यहाँ पे देखिए लाल घेरे के अंदर स्थानीयता को लेकर कब कब क्या होता रहा। राज्य गठन के बाद बिहार सरकार के श्रम एवं नियोजन विभाग के परिपत्र तीन तीन उन्नीस सौ बिरासी को स्वीकार करते हुए अधिसूचना जारी की थी। बिहार सरकार के पत्र के आधार पर स्थानीय व्यक्ति की परिभाषा के आधार जिला को माना गया। ठीक है, मतलब उन्नीस सौ बिरासी में बिहार सरकार होते हुए जब झारखंड और बिहार एक था, उस समय स्थानीय नीति जिला के आधार पर माना गया था। उसके बाद अगस्त 2002 को बाबूलाल मरांडी की सरकार ने स्थानीय व्यक्ति की परिभाषा एवं प्राथमिकता को निर्धारित किया, लेकिन हाईकोर्ट में जनहित याचिकाओं की सुनवाई के बाद 27 नवंबर 2002 को खंडपीठ ने उसे निरस्त कर दिया। फिर 27 छः 2008 को सरकार ने पहले बनाई थी कमेटी को पुनर्गठित किया, मतलब जो कमेटी बनाया गया था उसको फिर से पुनर्गठित किया गया। वर्ष 2011 में सरकार ने एक बार फिर समिति का गठन किया, जो कि अर्जुन मुंडा की सरकार थी। उसके बाद तो ये है अपडेट आप लोगों को बताना था कि झारखंड बने हुए 21 साल में नियोजन नीति जो है वो सही स्थायी रूप से ठोस मजबूत रूप से नहीं बन पाया है। अगर पिछली सरकार ने बनाया भी तो फिर वो विवादों में आ गया और जिसके बाद हाई कोर्ट ने उसको रद्द भी कर दिया गया, जो कि सोनी कुमारी केस के बाद ये फैसला आया और उसका फैसला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, जिसका फैसला अभी कोई नहीं आया है। तो हम लोग जहाँ तक पता है कि झारखंड 21 साल में युवाओं को कानूनी पेंच में फंस जाते हैं। हमारे लिए नौकरी एक बहुत बड़ी चट्टान की तरह, चट्टान को तोड़ने जैसी है। तो उम्मीद करते हैं वर्तमान सरकार कुछ नया फैसला ले, स्थानीय नीति को पहल करे, एक स्थायी और मजबूत स्थानीय नीति और नियोजन नीति बनाए, यही हमारी उम्मीद है। तो इसी तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।